स्री क्रिश्न कनहय आलाल की, स्रे निजानन्द स्वामी की, स्रे प्राणनाथ प्यारे की तिन चाई हादिदार रुहन का, जो रुहे बीच बड़ी दर्गाह, ए मरातबा मोमिनो, जिनवास्ते हुकमा हुआ, जिनवास्ते हुकमा हुआ, स्री क्रिश्न कनहय आलाल की, अक्षर ब्रह्मा भी ब्रह्मात्माओं को देखना चाह रहे थे, तो इसलिए फिर ये खेल दिखा करके, खेल के माध्यम से, अक्षर ब्रह्मा को भी ब्रह्मात्माओं के दर्शन कराए, और ब्रह्मात्माओं को भी प्रेम क्या होता है, वो समझाया, इस बात को समझाना चाह रहा है देख, देख, मैं देखिया ए इस सबक अरत आहा कहू कुम देख, देख करके भी मुझे यही पता चला कि पूर्ण प्रम परमात्मा का आदेशी सब कुछ काम करता है वो जैसे चाहते हैं वो इसे काम होता है ना तो आरश देले एतामता लिये के छी न रहे न बिना कदम अन्य था परमधाम की आत्मा है परमधाम के इतना कुछ ग्यान लेकर के भी ग्यान प्राप्त करने के बाद में भी उस शरीर में बैठे रहें यह तो संभवी नहीं है यह तो सरे राज जी के आदेश के कारण ऐसा रहा है वो तो एक्षण भी उन कदम में पहुंचे बिना नहीं रह सकते हाके आरश अलिख्या मेरे दिल को क्यों रहे रुव सुन शुकन जब पुर्ण प्रम परमात्मा नहीं मेरे दिल को परमधाम कह दिया तो फिर यह आत्मा यह बात सुन करके इस शरीर में कैसे ठीकिये तो सिधा इसको छोड़ करके उसको चले जाना चाहिए एक अदम ना रहे बिना कदम पर रुवें ठावर बैठा हा काई जन वैसे तो स्रीराज्य के कदम चरणों के बिना यह आत्मा एक शण के लिए भी नहीं रह सकती एक स्वास भी नहीं ले सकती तो आत्मा के रूप में स्री राज्य का आदेश ही बैठा है आत्मा के स्थान पर तो वही आदेश यह सारा कार्य करवा रहा है हुकुम कहे सो हुकुमे अर सबानी बोले हुकुम तो श्री राज्य के आदेश से ही तो यह ब्रह्मात्माओं के द्वारा कुछ बाते निकलती है तो ब्रह्मात्माएं भी उनके आदेश के स्वरुप में ही है और अरशबानी बोले हुकुम परमधाम की बात भी इसी आदेश के माध्यम से दुनिया में प्रकट हो रही है बोलने वाला भी वही है रू दिल हुकुम यह रह सके यह तो बैठी तले कदम ब्रह्मा आत्मा यह तो वस्तव में स्रीराज्य के चरणों में बैठी है प्रिर भी तो उनके दिल में उनका हुकुम क्यूं रहता तो यह जो लाश्वर शरीरधाऱ्न करने और ब्रह्मात्मा की शुर्ता है वह शुर्ता ही श्रीराज्य के हुकुम के कारण है इसलिए यह सब हो रहा है बांकि तो ब्रह्मात्मा है तो उसमें आप स्रीराज्य के चरणों में बैठिये खेल अतनमे हुकम रह ना सके हुजय तली रूहन ये खेल के शरीर में भी ब्रह्मात्मा होने का दावा करके तो ये हुकम रह नहीं सकता किन्तो हुकम हमारे खर्षम का क्यों देवे दाग मोमिन अभी ये करना चाह रहे हैं तो ये हुकम भी तो जग्यासा प्रकट कर रहे हैं तो स्रीराज्य का ही तो है हमारे धनी का है तो वो ब्रह्मात्माओं को कैसे लांचन लगाना चाहते हैं तो शरीराज्जी तो ऐसा चाहेंगे नहीं, तो ये सब कुछ क्यूं हो रहा है, उसके लिए अब आगे कुछ जग्यासा रख करके फिर समाधान बताएंगे तो परमधाम का सुख भी उनको ही मिलता है, जो इस खेल में बैठ करके उसकी मांग करते हैं तो इसलिए ये सब हुआ है, कि परमधाम की बात मगवाने वाला भी हुकुम है और देने वाला भी स्रीराज्य का हुकुम है हके करी वास्ते हांसी के, उन्होंने हांसी करने के लिए ब्रमात्माओं की इस प्रकार हांसी करने के लिए ये सब करवाया है ये बाते होची सब आरश्य में हसंस पड़शी शब, ये सब बाते जब परमधाम में होंगी जागरत होने के बाद में तो सब हसंस करके गिरने लग जाएंगे इतने उनको अश्री होगा यह हुकम है करी कई हिकमते हैं सब वास्ते हमारे रब तो हमारे धामधनी की करण इस हुकम ने कई प्रकार के ऐसे कारिय किये हैं कई चमतकार ऐसे किये हैं हम भी उन चमतकारों को बाद में जैसे ही हमें समझ में आएंगे तो उस समय हमें बड़ा अच्छा लगगा कि अरे राज्जी ने तो हमारे लिए ये सब करवाया सारा काम तो उन्हों नहीं किया हम तो कहीं गए भी नहीं थे आये भी नहीं थे और सारा का सारा हमारा नाम बिले करके हमारा ये रूप बना दिया और हमें लगा कि हमी हैं ऐसा ये सारा कारिये स्रराज्य नहीं अपने आदेश से करवाया है हकम मुक हुकमें देखा ही हुकम देखावे खेल तो खेल में बैठ करके स्रुराज्य के दर्शन करवाता है वो भी उनका हुकुम है और खेल दिखाता है वो भी उनका अदेश है हुकुम देवे सुखलुदनी तार्तम ज्यान का सुख्पी वही प्रदान कर रहा है हुकुम करावे इसका केला, तो अक्षरातित धामदनी से मिलन का अनवब करवा करके, तो उप्रेम में मस्त भी ये हुकुम करवाता है। हुकुम जोस गलवा करें, हुकुम जोर बढ़े इसका है। इसी हुकुम के कारण ही प्रेम का जोर बढ़ता है। प्रेम में भी शक्ति आजाती है। हुकुम इल्म रखे सुख को तो इसी हुकुम के कारण प्रेम रश का आश्वादन करवाने के लिए ज्ञान को भी रखते हैं हुकम प्याले पिलावे माफ़क और यही हुकम है यह प्रेम के प्याले पिला रहा है जिसको जैसे चाहिए उनके अक्षमता के अनुरूप तो राज्जी का आदेशी ऐसा है कि यो किसी को मुर्शित भी नहीं करता है और थोड़ा-थोड़ा उसका स्वाद चखाता है तो थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा स्वाद लेते हैं तो कोई एकदम मुर्शित नहीं होते है हुकुम अपना करे सब रूहन तो ये हुकुम ही ब्रह्मात्माओं की रक्षा करता है साब ब्रह्मात्माओं के राज्जी के चरणों में रख करके उनसे जोड़ करके हुकुमे जानी जातने शवता इसी हुकुम के द्वारा ही सब कुछ पता चलता है कि हम ब्रह्मात्मा हैं, श्रीराज्जी के अंगरूपा हैं, यह सब जानकारी भी यही करवाता है प्याला हुकुम पिलावई, करे हुकुम रखो पाता है तो प्रेम का प्याला भी हुकुमी दिलाता है और तो प्रेम का प्याला पी करके ब्रह्मा आत्मा एकदम उसमें मस्त हो जाएं, बेहोस हो जाएं और वो प्याला गिर जाए तो उभी होने नहीं देता है तो उभी टिका करके रखता है तो करे हुकुम रखो पाता है उनकी रक्षा भी वही करता है ना तो इन प्याले की बोये से तब ही अरवा ओड़ जाए अन्य था इन प्यालों में तो इतने ख्षमता है इनकी सुगन्द मात्र से ही आत्मा शरीर को छोड़ कर जा सकती है इनको पान करने की बाद तो दूर रही ए प्याला कवो किन ना पिया हम रूहें आई यहां तेन बेर इस प्याले को कभी किसे न नहीं पिया और हम ब्रमात्मा भी तीन बार इस जगत में आई है ए प्याले पहले तो पिये जो हम थे बीच अन्धेरा तो अभी जो हमें आश्वादन प्रेम का पान तो किया किन्तो अभी जो स्वाद उसका चखा रहे हैं उसका स्वाद पदा चला रहे हैं तो यह ऐसा है यह तो उस समय तो वो भी नहीं पिया था यह कह रहे हैं यह प्याले पहले तो प्याले प्याले हम आये थे तो हम अंधेरे में थे, अंधेरे में का तत्परे हमें पता नहीं था, तो अर्तम ग्यान उस समय प्राप्त नहीं था, इसलिए हमने पान तो किया, किन्तो उसका स्वाद नहीं लिया, यह प्याले पिये जाए, क्यों जागते, तना तबह जाए चिराए, तो अब जागरत करने के बाद में ठो प्रेम के प्याले पिय नहीं जा सकते हैं, पीते ही शरीर फटने लगता चुनद जाता है शरीर शचुटी ही जाता है तो रहे नहीं शकते, ये कहना चाह रहे है बुई भी ना सेए सके तो प्याला क्यों पिया जाए? जो सुगंद कोई सान नहीं कर सकते तो प्याला कैसे पी शकते है? हुकुम जो प्याला दे भ़ी सो संजमे, संजमे पिला है यह हुकुम ही जब प्रेम का प्याला पिलाता है तो सम्यम रखकर थोड़ा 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 पिलाता है ताकि एक यवार में वो मस्ति ना आए जिसे शरीर चुटे तो इस तरह से शरीर तेका है रखता है पूरी मस्ति ना हुकुम दे वही ये हुकुम ही पूरी मस्ति होने नहीं देता है जाने जने कांच अशी साफट जाए उसको यह लगता है कि अगर आइसा उने देंगे तो यह तो कांच के उसकी तरह से तो यह कांच के बरतन की तरह से उगिर जाएगा तो टूटी जाएगा ना तो इस तरह से यह शरीर भी तुरूंत छुट जाएगा ऐसा सुच करके इसको सम्यमित रूप से देरे देरे करके आस्वाधन करवाता है ना तो यह प्याला पीया कि एक अच्छा बजुध न राखिया कि कि न यदि यह प्याला पी लेते प्रेम का प्याला तो यह अच्छे शरेट को कोई रखी नहीं पाते है वो तो छोड़ी देते, पर हुकुम राखत जुरावरी, किन्तो इसको शक्ती दे करके, इसको रखने की शक्ती ताकत भी ये हुकुमी दे रहा है, प्याला पिला भी रखे जतन्य और तो प्याला भी पिला रहा है और इसको यतना पुरवक रख भी रहा है हुकुम मेहरवारी कियां यह मैं कहूं अभीदकिन स्रीराज्य के आदेश की क्रेपा तो बहुत बड़ी है उसको मैं कैसे बताऊं नजर हमारी एक अभीदकि पर सब विद सुधना रूहना तो हमारी दृष्टी तो एक तरफ की है किने करतात पर यह है तो हम तो मात्र स्रीराज्य के प्रेम को ही समझते हैं स्व विद सुधना रूहना प्रमाउत्मों को सप्रकर के सुधित हो भी नहीं सकते क्यूंकि उप्रेम में मस्तर अने वाली है तो यह आश्वादन भी हुकुमी करवा रहा है जितने भी प्याले पिए जाएं उसको कितना मस्ति दिलाना है कितना क्या करना है इस सहरा कारी स्रेरज्जिका आदिश करता है हर रुएं जतन करे कईविदा हर आत्मा को वो कईपरकार सी यतना पुरवक उनको रखता है जाने जिन प्याला दे वे गराएं अलके मनें वो कोई प्याला गिराणा दें इसलिए हर एक को संहल करके रखता है जतन करके रखना काता 거리 संहल के कर। जिन जेता हजमह हो गहीं, जिए면 हो यह नहीं बिवोस जिन से जितना पचता है, ताकि वो बिवोस न भो जाएं, उसे सब से पिलाता है, तब आइं फूटे कुपा काँ चका जब प्याले के जो स्पाओ प्याले के जो सेदी इस प्याले की शक्ती को देखें, तो उसके चतुर्था अंशमात्र की शक्ती भी उसमें कांच के टुकड़े को फोड़ने के लिए सक्षम है, जो शरीर को छुड़ाने के लिए सक्षम है. जिनकी शुगंदी भी नहीं लिजा सकती, वो मुँ तक कैसे पहुचाएंगे, जैसे दूर शुगंदी से इतनी मस्ती आजाती हो, तो उसका स्वाद जैसे चाखने लग जाएंगे तो वो तो करी नहीं पाते हैं. जो पाइदा रपय क्यों पीशके पर हुकुम पान कराएं. पाइदा रपय का थार्पधि एसे निरंतर रूप से पिलाते रहना तो यह कैसे हो सकता था? किन्तो यह हुकुम है सब काम करवा रहा है. पर हुकुम करत पनाय हुकुम है इस शरीर को जतन करके इसको सुरक्षित रख रहा है और थोड़ा थोड़ा करके पान उपरा उपरी पान करवा रहा है. इस शरीर के किसी अंग को इस पर्ष भी कर जाए तो भी उसके खाल उतर जाए इसमें इतनी ताकत है। ना तो यह प्याला हजम क्यों हुआ है निथा यह प्याला हजम कैसे हो सकता जब इसमें इतनी ताकत हो परहा का राखत पनाय न जा रहा है। तो शरीराजी तो अपनी कृपा दृष्टी के रक्षन में उनको रखते हैं। इसलिए ऐसा होता है। यह प्याला कोई न पी सके जुआ अलगते मुर्दा हो जाए। तो इस प्याला का पान तो कोई भी नहीं कर सकता है। जवास सपर्ष करते ही तो यह शरीर तो निस्प्राण हो जाता है। परहा का राखता है जीव को, तो श्रीराज जी ही इस शरीर में चेतना बनाए रखते हैं, ना तो याके खें चकाड़े खुशे बोए अन्य था मात्रसुगंद भी, तो इस में से चेतना को निकाल सकती है, केंच करके बाहर निकाल सकती है प्याले प्याले पिला वही ताकि निश्देन रहे खुमार तो प्याले के उपर प्याले उपर इशलिए पिला रहे हैं कि ब्रहमात्म राज दे राद दिन मस्ती में रहे देवे तवाफ निश्यदिन हुकम में है रकोनाई सुमार और ब्रहमात्म राद दिन अपन दिमाग को परमधाम में लगाते रहे परमधाम की परिक्रमा करते रहे इस प्रकर सरराज्य के हुकम में कितनी कृपा चिपी है वो बताया नहीं जा सकता बड़ा अचरज इन हुकम का मुर्दे राखत राखत जिवाए इस हुकम में वो हुकम की क्षमता बड़े आश्चरी वाली है कि ये निश्प्राण शरीर को भी जीवित रख रहे हैं मौत सरवत निश्यदिन पीवही तो मुर्दे रखे क्यों जाए मौत का सरवत राद दिन पीते हूं तो ये निश्प्राण शरीर का इसे रह सकता था किन्तो ये राज्य का आदेशी ऐसा है कि थोड़ा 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 करके पान करवाता है और इसको ठिकाय रखता है हुकम मुर्दों बुलावत और ऐसी देत अकल तो श्री राज्य का आदेशी इन इस्प्राण शरीर के माद्यम से भी कुछ न कुछ बूलाता है और उसको ऐसी बुद्धी भी देता है करत नजी कि हाक के मुर्दे कहावे अरश दिल और श्री राज्य के नजी की भी करवाता है और इस नश्वर शरीर का रिदय है उसको भी परमधा मना देता है स्रीराज्य का बास उसमें करवा करके है यह सब करामत है जमतकार यह हुकुम का है हुकम अलाख अविधाउं जतना करे हरा रूहों उपर सवन स्रीराज्य का आदेश है वो लाखों प्रकार से ब्रहमात्माओं को सुरक्षित रखता है वो ब्रहमात्माओं के उपर हमें सहाए हुकुम अजतना तो जानिये उस आपको यतना पुरवक रख रहा है उसके प्रहतना को हम तभी समझ सकते हैं जो याद आवे अरसवतन जब परमधाम याद आजाता हो तो उनी ब्रहमात्माओं को यह पता चलता है जो पहले आप मुर्दे हुए तो दुनिया करे मुर्दारा तो जो ब्रहमात्मा पहले स्वें मुर्दा बनी करने का ताथ परिया तो वो मर गई और दुनिया के लिए तो उसको दुनियादारी में कुछ भी नहीं रहा उसको तो राज जी के प्रती ही प्रेम बना रहा तभी दुनिया को उसने मृत समान माना हाका तरफ हुए जीवते हो तो श्री राज्य के दिशा में ही जीवीत है स्री राज्य के लिए ही जीवीत है उड़पाँचे नूर के पार आन्य था तो वो तो उसमें तुरंत परम्धाम में पहुंच जाती है अक्षरदाम को विपार करके, तो यह दुनिया में हो ऐसा उसको उता ही नहीं, दुनिया इसका ना इमान क्यों उड़ा जाए बिना पर, तो दुनिया के पास में तो ना प्रेम है और नहीं विश्वासर इस रद्धा है, तो यह तो पंख है, इसलिए इन पंखों के बिना तो दुनिया को इस नस्वर जगत के प्राणी है, ऐसा कह दिया, और ब्रमात्माओं को यह तो आकास के पक्षी है, कहीं भी उड़कर कहीं भी जा सकते हैं, इस तरह से कह दिया है, यह कुछ गरंथों में ऐसा कहा होगा, यह दुनिया जो खेल की छोड़ सुरय आगे ना चल तो यह दुनिया इस खेल में है, यह खेल के लिए बनाई हुए दुनिया है, वो सुन्य निराकार ज्योती शरूप उनको छोड़ करके आगे नहीं जा सकती है। महामत कहे ए मौमिनों बकाहासिल अरश रूहना। महामत ही कहते हैं ही ब्रमात्माओं, परमधाम की आत्माओं को ही यह अखंड बाते हैं, अखंड धाम, पुर्ण ब्रम परमात्मा वो प्राप्त हैं, उनके लिए उपलब्द हैं। ऐसे ब्रमात्माओं इनका असली तन है उतो परमधाम में ही है। यह बात समझना बहुत आवस्यक है। श्रीक्रिष्न कनाई आलाल की जये। ए मुमिना असलार समेतना महामत कई ए मुमिनों बक्का हाशिला अरश रूहन। बक्का असिला अरश रूहन। कैहा दिल जिनों का अरश बक्का। श्रीक्रिक्रिणिनों बक्का अरश बक्का। यह मुमिना असलार समेतना इ मुमिना असलार समेतना प्राणनात्य प्यारे के, जैतक बुरुदुदुदु अच्छार्श्वारु कृष्नमि श्वामी।